एक स्वयंपाठी का प्रयास। हिंदी व्याकरण एक ध्वनि। नमस्कार मित्रों, मैं रामावतार बटुक आपका स्वागत करता हूँ। मैं एक स्वयंपाठी विद्यार्थी हूँ। मैं इस प्रकार पढ़ता हूँ जिससे मुझे सत्तर प्रतिशत से अधिक याद हो जाता है। प्रश्न एक, हिंदी भाषा का आधार क्या है? उत्तर ध्वनि। प्रश्न दो, हम बोलते हैं तो मुख से क्या निकलती है? उत्तर ध्वनि। प्रश्न तीन, मुख से ध्वनि किस रूप में निकलती है? उत्तर भाषा के रूप में। प्रश्न चार, छोटी बड़ी ध्वनियाँ किसमें होती है? उत्तर भाषा में। प्रश्न पाँच, सबसे छोटी ध्वनि को क्या कहते हैं? उत्तर मूल ध्वनि। प्रश्न छः, कौन सी ध्वनि अखंड होती है? उत्तर मूल ध्वनि। प्रश्न सात, भाषा की इकाई क्या होती है? उत्तर मूल ध्वनि। प्रश्न आठ, मूल ध्वनि के मेल से क्या बनते हैं? उत्तर अक्षर। प्रश्न नौ, अक्षरों के मेल से क्या बनते हैं? उत्तर शब्द। प्रश्न दस, शब्दों के मेल से क्या बनते हैं? उत्तर वाक्य। प्रश्न ग्यारह, गाय शब्द में ध्वनि एवं अक्षर क्या हैं? उत्तर ग जोड़ आ जोड़ ये जोड़ ए एवं गाय, अक्षर गाय। प्रश्न बारह, घरेलू शब्द में ध्वनि एवं अक्षर क्या है? उत्तर घ जोड़ ए जोड़ रे जोड़ ए जोड़ ले जोड़ उ एवं घरेलू अक्षर बराबर घरेलू। प्रश्न तेरह, पशु शब्द में ध्वनि एवं अक्षर क्या है? उत्तर प जोड़ ए जोड़ स जोड़ उ एवं प सु बराबर पशु। प्रश्न चौदह, होती शब्द में ध्वनि एवं अक्षर क्या है? उत्तर है जोड़ ओ जोड़ त जोड़ ई एवं होती अक्षर बराबर होती। प्रश्न पंद्रह, है शब्द में ध्वनि एवं अक्षर क्या है? उत्तर है जोड़ ऐ ध्वनि एवं अक्षर बराबर है। प्रश्न छब्बीस, इस प्रकार ध्वनियों को मिलाकर क्या बनती है? उत्तर भाषा।
प्रश्न सत्रह, क्या बोली और लिखी जाती है? भाषा। प्रश्न अठारह, भाषा के कितने रूप होते हैं? उत्तर दो। प्रश्न उन्नीस, भाषा के दो रूप कौन कौन से होते हैं? उत्तर, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। प्रश्न बीस, कौन सी भाषा में ध्वनियाँ सुनाई देती है? उत्तर, मौखिक भाषा में। प्रश्न इक्कीस, कौन सी भाषा में ध्वनियाँ दिखाई देती है? उत्तर, लिखित भाषा में। प्रश्न बाईस, किस भाषा में ध्वनियाँ बोली सुनी जाती है? उत्तर, मौखिक भाषा में। प्रश्न तेईस, किस भाषा में ध्वनियाँ लिखी पढ़ी जाती है? उत्तर, लिखित भाषा में। प्रश्न चौबीस, किसके अलग अलग चिन्ह हैं? उत्तर, मूल ध्वनि के। प्रश्न पच्चीस, मूल ध्वनि चिन्हों को क्या कहते हैं? उत्तर, वर्ण। प्रश्न छब्बीस, हिंदी में कितनी ध्वनि चिन्ह होते हैं? उत्तर, छियालीस। प्रश्न सत्ताईस, लिखने के ढंग को क्या कहते हैं? उत्तर, लिपि। प्रश्न अट्ठाईस, लिपि का दूसरा नाम क्या है? उत्तर, लिखावट। प्रश्न उनतीस, हिंदी की लिपि क्या कहलाती है? उत्तर, देवनागरी लिपि। प्रश्न तीस, वर्णों के समुदाय को क्या कहते हैं? उत्तर, वर्णमाला। प्रश्न इकतीस, हिंदी में कितने स्वर होते हैं? उत्तर, ग्यारह। प्रश्न बत्तीस, हिंदी में ग्यारह स्वर कौन कौन से हैं? उत्तर, ए, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। प्रश्न तैतीस, अनुनासिक वर्ण चिन्ह कौन सा है? उत्तर, शिरोरेखा पर लगने वाला चंद्राकार बिंदु। प्रश्न चौंतीस, अनुस्वार वर्ण चिन्ह कौन सा है? उत्तर, शिरोरेखा पर लगने वाला बिंदु। प्रश्न पैंतीस, विसर्ग वर्ण चिन्ह कौन सा है? उत्तर, ऊपर नीचे लगने वाले दो बिंदु। प्रश्न छत्तीस, हिंदी भाषा में कितने व्यंजन होते हैं? उत्तर, पैंतीस। प्रश्न सैंतीस, क वर्ग के व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, क, ख, ग, घ, ड़। प्रश्न अड़तीस, च वर्ग के व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, च, छ, ज, झ, ञ। प्रश्न उनचालीस, ट वर्ग के व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, ट, ठ, ड, ढ, ण।
प्रश्न चालीस, तय वर्ग के व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, त, थ, द, ध, न। प्रश्न इकतालीस, प वर्ग व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, प, फ, ब, भ, म। प्रश्न बयालीस, स्पर्श व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, क वर्ग से प वर्ग तक के। प्रश्न तैतालीस, अंतस्थ व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, य, र, ल, व। प्रश्न चौवालीस, ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, श श श, है। प्रश्न पैंतालीस, संयुक्त व्यंजन कौन से हैं? उत्तर, अक्षय, त्रय, गे, श्रय। प्रश्न छियालीस, जो न स्वर है, न व्यंजन है, उन वर्णों को क्या कहते हैं? उत्तर, अयोगवाह है। प्रश्न सैंतालीस, हिंदी में कौन कौन से अयोगवाह हैं? उत्तर, अनुस्वार और विसर्ग। प्रश्न अड़तालीस, दो या दो से अधिक वर्णों के संयोग से बने व्यंजनों को क्या कहते हैं? उत्तर, संयुक्त व्यंजन। प्रश्न उनचालीस, कौन से व्यंजन मूल व्यंजन नहीं है? उत्तर, क्ष, त, गे, श। प्रश्न पचास, कौन से व्यंजनों को वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है? उत्तर, क्ष, त्र, गे, श्र को। प्रश्न इक्यावन, संयुक्त व्यंजनों को वर्णमाला में स्थान क्यों नहीं दिया गया है? उत्तर, क्योंकि ये मूल वर्ण नहीं है। प्रश्न बावन, कौन से वर्णों के स्थान स्थिर हो गए हैं? उत्तर, संयुक्त व्यंजनों के। प्रश्न तिरपन, संयुक्त व्यंजनों को वर्णमाला के निकट क्यों दिया जाता है? उत्तर, क्योंकि संयुक्त व्यंजनों को अलग अलग नहीं लिखा जाता है। प्रश्न चौवन, हिंदी वर्णमाला में कितने प्रकार के चिन्ह हैं? उत्तर, दो, स्वर और व्यंजन। प्रश्न पचपन, कौन से वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है? उत्तर, स्वर वर्णों का। प्रश्न छप्पन, कौन से वर्णों के उच्चारण में घर्षण नहीं होता है? उत्तर, स्वर वर्णों के। प्रश्न सत्तावन, उत्पत्ति के अनुसार स्वरों के कितने भेद हैं? उत्तर दो, क मूल स्वर और ख संधि स्वर। प्रश्न अट्ठावन, मूल स्वरों को किस नाम से पुकारते हैं? उत्तर, ह्रस्व स्वर। प्रश्न उनसठ, संधि स्वरों को क्या कहते हैं? उत्तर, दीर्घ और संयुक्त स्वर। प्रश्न साठ, मूल स्वर कौन से हैं? उत्तर, ए, ई, उ, री।
प्रश्न इकसठ, दीर्घ स्वर कौन से हैं? उत्तर आ, ई, उ। प्रश्न बासठ, संयुक्त स्वर कौन से हैं? उत्तर ए, आई, ओ, औ। प्रश्न तिरसठ, उच्चारण के अनुसार स्वर कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर दो, क निर्नासिक, ख सानुनासिक। प्रश्न चौसठ, मुख से उच्चारण होने वाले स्वर कौन से हैं? उत्तर निर्नासिक। प्रश्न पैंसठ, मुख और नाक दोनों से कौन से स्वरों का उच्चारण होता है? उत्तर सानुनासिक। प्रश्न छियासठ, ए, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ कौन से स्वर है? उत्तर निर्नासिक। प्रश्न सड़सठ, ए, आ, ई, ए, ऊ ऊ, ए, ऐ, ओ, औ कौन से स्वर है? उत्तर सानुनासिक। प्रश्न अड़सठ, उच्चारण के अनुसार स्वरों के कितने भेद हैं? उत्तर दो, क ह्रस्व और ख दीर्घ। प्रश्न उनहत्तर, कौन से स्वर का उच्चारण हल्का होता है? उत्तर ह्रस्व स्वर का। प्रश्न सत्तर, कौन से स्वर का उच्चारण भारी होता है? उत्तर दीर्घ स्वर का। प्रश्न इकहत्तर, ह्रस्व और दीर्घ स्वर के उदाहरण लिखिए। उत्तर एक, कम, काम, दिन, दीन, सुख, सुख। री का उच्चारण ह्रस्व है। बेल, बैल, कोयल, कौवा। प्रश्न बहत्तर, स्वर के उच्चारण के समय को क्या कहते हैं? उत्तर मात्रा। प्रश्न तिहत्तर, स्वर के उच्चारण चिन्ह को क्या कहते हैं? उत्तर मात्रा चिन्ह है। प्रश्न चौहत्तर, स्वर मात्रा चिन्ह के रूप में किससे मिलते हैं? उत्तर व्यंजन वर्णों से। प्रश्न पिचहत्तर, मात्रा चिन्हों के नाम किस पर होते हैं? उत्तर स्वरों के नाम पर। प्रश्न छिहत्तर, कौन सा स्वर सभी व्यंजनों से मिला रहता है? उत्तर ए। प्रश्न सतहत्तर, ए सहित व्यंजन क्या कहलाते हैं? उत्तर अकारांत। प्रश्न अठहत्तर, सभी व्यंजनों के रूप मात्रा लगे अक्षरों के समान कब हो जाते हैं? उत्तर मात्रा लगने पर। प्रश्न उन्यासी, अनुनासिक स्वर चिन्ह क्या है? उत्तर चंद्र बिंदु। प्रश्न अस्सी, क्या चंद्र बिंदु वर्ण है? नहीं।
प्रश्न इक्यासी, कौन सा चिन्ह स्वरों के ऊपर रहता है और स्वरों के साथ उच्चारित होता है? उत्तर चंद्र बिंदु। प्रश्न बयासी, मुख और नाक दोनों से किसका उच्चारण होता है? उत्तर चंद्र बिंदु का। प्रश्न तेईसी, सुविधा के लिए चंद्र बिंदु की जगह क्या लगाया जाता है? उत्तर अनुस्वार। प्रश्न चौरासी, शिरोरेखा पर बिंदु क्या कहलाता है? उत्तर अनुस्वार। प्रश्न पिचासी, अनुस्वार किसके बदले आता है? उत्तर पंचमाक्षर के। प्रश्न छियासी, नाक से उच्चारण किन का होता है? उत्तर पंचमाक्षरों का। प्रश्न सत्यासी, पंचमाक्षरों को कौन सी ध्वनि कहते हैं? उत्तर नासिके ध्वनि। प्रश्न अट्ठासी, ऊपर नीचे दो बिंदु को क्या कहते हैं? उत्तर विसर्ग। प्रश्न नवासी, कंठ से कौन सा चिन्ह बोला जाता है? उत्तर विसर्ग। प्रश्न नब्बे, है के समान किसकी ध्वनि सुनाई देती है? उत्तर विसर्ग की। प्रश्न इक्यानवे, अनुस्वार और विसर्ग क्या है? न स्वर है न व्यंजन है। प्रश्न बानवे, अनुस्वार और विसर्ग का योग न स्वर से है और न व्यंजन से होने के कारण इन्हें क्या कहते हैं? उत्तर अयोगवाह है। प्रश्न तिरानवे, कौन स्वर के आश्रय में रहते हैं किंतु व्यंजन के समान सटते नहीं है? उत्तर अयोगवाह है। प्रश्न चौरानवे, स्वर के कौन आते हैं और स्वर में सटते हैं? उत्तर व्यंजन। प्रश्न पिचानवे, स्वर के बाद कौन आते हैं और स्वर से अलग रहते हैं? उत्तर अयोगवाह है। प्रश्न छियानवे, व्यंजन किसकी सहायता से बोले जाते हैं? उत्तर स्वर की। प्रश्न सत्तानवे, हलंत क्या होते हैं? उत्तर शुद्ध व्यंजन। प्रश्न अट्ठानवे, हलंत व्यंजनों में कौन सा चिन्ह लगा रहता है? उत्तर हल चिन्ह है। प्रश्न निन्यानवे, किसके लगने से हल चिन्ह गिर जाता है? उत्तर ऐश्वर के। प्रश्न सौ, ऐश्वर के लगने से व्यंजन क्या कहलाते हैं? उत्तर अकारांत। प्रश्न 101, वर्णमाला में कौन से व्यंजन दिए जाते हैं? उत्तर अकारांत। धन्यवाद।